Dear students, today we will learn about different types of angles. So first हमारा है acute angle. Acute angles हैं between 0 degree and 90 degree. 0 degree is not a acute angle, 90 degree भी acute angle नहीं है। 0 डिग्री को आप बोलते हैं ज़ीरो एंगल और 90 डिग्री को आप बोलते हैं right angle. Okay, right angle. अब आपको मालूम है कि जो एंगल बनता है दो रेज से बनता है, तो एक रे यहाँ पे ऑलरेडी ड्रॉन है और दूसरी रे को मैं यहाँ पे आपके साथ जो है ड्रॉ करती हूँ। तो ये दूसरी रे है। जब ये दोनों रेज एक दूसरे के ऊपर बिल्कुल लाई करती हैं, that time angle बनता है ज़ीरो एंगल। दोनों के बीच में ज़ीरो एंगल है। फिर धीरे धीरे ten degree, twenty degree, thirty degree, forty degree, fifty degree, sixty degree, seventy degree, eighty degree and ninety degree तक ये स्ट्रेट। जब ये दूसरी रे बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट आ जाती है सेंटर में यहाँ पर, तो यहाँ तक हम कंसिडर करते हैं नाइन्टी डिग्री। तो यहाँ पर जब था, जब ये, ये वाली, ये वाली जो आपकी रे है, ये वाली रे जब आपकी इस रे पे लाई कर रही थी तो ज़ीरो एंगल था, यहाँ पे ज़ीरो डिग्री एंगल था। फिर यहाँ धीरे धीरे एंगल बढ़े ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy degree और यहाँ पे आपका एंगल आ गया नाइन्टी डिग्री। इन दोनों लाइंस के बीच का एंगल, ठीक है। तो ज़ीरो डिग्री और नाइन्टी डिग्री को छोड़कर बीच में जितने भी Angles आए वो सारे क्या हैं, एक्यूट Angles, जैसे ten degree, twenty, thirty, thirty five, forty seven और एटी सेवन, एटी नाइन डिग्री, है ना। बट नाइन्टी डिग्री क्या हो जाता है जाके, ये तो है आपका ज़ीरो एंगल, है ना, और नाइन्टी डिग्री को हम बोलते हैं राइट एंगल। ये भी एक टाइप ऑफ एंगल है। ज़ीरो डिग्री हमने तीन तरह के Angles पढ़ लिए, एक हमने पढ़ा ज़ीरो एंगल, एक हमने पढ़ा एक्यूट एंगल और एक हमने पढ़ लिया राइट एंगल। अब हम जो दूसरा एंगल पढ़ेंगे वो है एक्यूट एंगल। 90 डिग्री, हम ज़ीरो डिग्री से शुरू हुए, ज़ीरो के बाद एक्यूट एंगल शुरू हो गए और एक्यूट एंगल के बाद हम 90 डिग्री पे पहुंच गए और 90 डिग्री का एंगल जो था वो राइट एंगल था। तो अब आप देखिए, ये हमने ये, ये ज़ीरो डिग्री था, ये सारे एक्यूट Angles और ये 90 डिग्री पे आके हमारा बन गया राइट एंगल। अब ये 90 डिग्री से आगे 100 degree, 110 degree, 120 degree, 130, 40, 50, 60, ये देख रहे हैं आप, इन दोनों लाइंस के बीच का गैप बढ़ता जा रहा है। 90 तक ये बिल्कुल यहाँ स्ट्रेट है और 90 के बाद ये यहाँ पर hundred degree, hundred ten degree, hundred twenty degree, hundred thirty degree, hundred forty, hundred fifty, hundred sixty, hundred eighty, seventy, और ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन जब बन गई तो यहाँ पे आके एंगल आपका हो गया क्या हो गया यहाँ पे आके एंगल आपका? यहाँ पे आके ये 180 डिग्री और स्ट्रेट एंगल बन गया। ये जो बिल्कुल सेंटर में था यहाँ पे हमारा ये 90 डिग्री था, है ना? तो अब आप लोग ये चीज़ ध्यान से समझेंगे कि जो एंगल यहाँ पे हमारा क्या था? 90 डिग्री था। यहाँ पे हमारा कितना था? ज़ीरो डिग्री। और यहाँ पे आके हमारा ये यहाँ से शुरू हुई थी वो रे और यहाँ तक आते आते 90 फिर 100 और ये इस तरह से बढ़ते बढ़ते यहाँ पे यहाँ तक आते आते ये हो गई 180 डिग्री। तो जब यहाँ था तो हमने बोला ज़ीरो एंगल, ये भी एक टाइप ऑफ़ एंगल। फिर ज़ीरो से 90 के बीच में जितने भी Angles थे उनको हमने बोला एक्यूट एंगल, ठीक है। उसके बाद जब 90 डिग्री पे ये रे पहुँची तो यहाँ ये जो ज़ीरो डिग्री था, ज़ीरो से 90 के बीच का जो ये आर्क बना ये 90 डिग्री एंगल, ये दो रेज के बीच में इतना गैप होगा तो ये 90 डिग्री का एंगल फॉर्म होगा। फिर यहाँ पे 100 डिग्री, 20 डिग्री, 120, 140, 170 और 180। तो जितने एंगल 90 डिग्री को आप काउंट नहीं करेंगे, ऑब्ट्यूस ऑब्ट्यूस एंगल कौन से होंगे? 90 डिग्री से बड़े और 180 डिग्री से छोटे। मतलब 90 और 180 को आप काउंट नहीं करेंगे इसमें, बीच में आप इसमें काउंट करेंगे वन एटी से छोटे Angles और 90 से बड़े एंगल। वो सारे एंगल क्या होंगे? ऑब्ट्यूस Angles होंगे। वो सारे Angles क्या होंगे? ऑब्ट्यूस एंगल। तो I think अब आपको ये चीज़ काफ़ी अच्छे से समझ आ गई होगी कि देखिए ध्यान से एक बार दोबारा रिकैप्चुलाइज करते हैं। ये एक रे है और एंगल बनाने के लिए आपको कितनी रेज चाहिए होती है? टू रेज चाहिए होती हैं। तो ये दोनों रेज जब यहाँ पर हैं तो ये ज़ीरो डिग्री, फिर ये सारे ज़ीरो के बाद वाले सारे एक्यूट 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 और यहाँ तक आने के बाद ये हो गया यहाँ पे 90 डिग्री। इसी तरह से वन मोर अगर हम यहाँ पे आगे के लिए आपको समझाएँ, ये देखिए ये सारे एक्यूट, ये 90, फिर ये 90 से बड़े सारे ऑब्ट्यूस और 180 से पहले तक के सारे एंगल क्या होंगे? ऑब्ट्यूस एंगल होंगे। और यहाँ पे पहुँच ये आपका ये आपका ज़ीरो डिग्री और यहाँ पहुँच के आपका 90 डिग्री और यहाँ पहुँच के आपका 180 डिग्री। इन 90 और ज़ीरो के बीच के सारे Angles एक्यूट और 90 से 90 के बाद वाले और 180 से पहले वाले ये सारे Angles होंगे ऑब्ट्यूस और 180 डिग्री पे हम बोलेंगे स्ट्रेट एंगल। 180 डिग्री ऑब्ट्यूस नहीं है, 180 डिग्री ऑब्ट्यूस एंगल है। तो ये पाँच तरह के हमने Angles में पढ़ लिए। एक पढ़ा हमने ज़ीरो डिग्री, फिर सारे एक्यूट 90 तक के, 90 इटसेल्फ राइट एंगल, 90 से ऊपर 90 से 91 डिग्री भी हो गया तो ऑब्ट्यूस एंगल है, और 179.9 डिग्री तक सारे Angles क्या होंगे? ऑब्ट्यूस, एंड 180 डिग्री जैसे ही होगा तो वो बन जाएगा स्ट्रेट एंगल।
Now uh, we can do worksheet number 4. Uh, measure the following angles and verify them as uh, acute, obtuse, right and straight angle. Uh, आप इनको प्रोटेक्टर की हेल्प से मेजर करेंगे, खुद देखेंगे कितने डिग्री के हैं और उससे आपको पता चल जाएगा कि ये एक्यूट है या नहीं है। लेकिन इसकी शेप देख के भी हम बहुत हद तक हम इसको एनालाइज कर सकते हैं। जैसे ये एंगल है, देखिए ये बी, बी पार्ट को आप देखो, ये बिल्कुल, uh, 90 डिग्री का एंगल है, नीचे की तरफ बना हुआ है, लेकिन है क्या 90 डिग्री का एंगल है। दोनों लाइनें परपेंडिकुलर हैं एक दूसरे पे, तो आप इसको बोलेंगे राइट एंगल, है ना। और राइट एंगल मतलब, और एक्यूट Angles कौन से होते हैं, जिनका, अ, 90 से छोटे होते हैं। तो ये जो आप गैप देख पा रहे हैं, ये नाइ-, इस वाले गैप से तो कम है, तो ये मतलब ये एक्यूट एंगल है, एक्यूट एंगल। और ये देखिए ये वाला जो गैप है यहाँ से यहाँ तक का, ये 90 से ज्यादा बड़ा है, मतलब ये 90 से बड़े Angles क्या होते हैं, ऑब्ट्यूज एंगल। और ये, ये और ये लगभग सेम है, direct angle can be drawn in any direction. ये इस तरफ को ड्रॉ हुआ हुआ है, लेकिन है ये एक्यूट एंगल ही है, है ना। तो ये आप ऐसे करके इसको फिल करेंगे और कितने डिग्री के हैं ये आप प्रोटेक्टर की हेल्प से खुद करेंगे। Then, uh, इसी तरह से आपका ये देखिए ये 90 डिग्री है, तो आप इसको बोलेंगे राइट एंगल, है ना। और ये देखिए ये, ये गैप ये, ये था और ये गैप 90 से बड़ा है, तो मतलब ये ऑब्ट्यूज एंगल है। आप इसको angle can be drawn in any direction, यहाँ पर ये लेफ्ट फेसिंग है, यहाँ पे ये राइट फेसिंग है, लेकिन 90 से बड़ा है तो आप बोलेंगे इसको obtuse angle. Learn the spelling of acute, obtuse and straight. और ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन है तो ये स्ट्रेट एंगल है, 180 डिग्री है ना, तो स्ट्रेट एंगल। इनको मेजर आप प्रोटेक्टर से खुद करेंगे, ठीक है। ये कितने डिग्री के Angles हैं। इसके बाद है next question, uh, draw the angle as per their types. तो आपको, अ, इसको प्रोटेक्टर की हेल्प से भी करने की, आप शेप से ही क्लियरली बना सकते हैं एक्यूट और ऑब्ट्यूज। तो जैसे ए पार्ट हमने बनाना है तो एक्स वाई जेड आप स्केल की हेल्प से और प्रोटेक्टर की हेल्प से बनाएंगे। तो राइट एंगल मतलब 90 डिग्री का एंगल, मतलब ये स्ट्रेट लाइन और एक रे ये लेंगे और बिल्कुल इसके ऊपर सीधी ये रे आप ये लेंगे, तो ये होगा आपका 90 डिग्री। और नाम इसका बोला है एक्स, यहाँ पे लेंगे आप पॉइंट एक्स, ये वाई पॉइंट पे सेंटर पॉइंट पे एंगल बनता है, तो ये जो वाई है ये आपका सेंटर में यहाँ पर जहाँ पर वर्टेक्स है, वर्टेक्स की नेमिंग सेंटर वाले पॉइंट से होगी। जैसे एंगल पी क्यू आर है तो क्यू पॉइंट पे एंगल बनेगा, मतलब ये पॉइंट क्यू होगा। इसी तरह से आप देखिए बी पार्ट, बी पार्ट में आपको बोला है एंगल पी क्यू आर और क्या बोला है एक्यूट एंगल, मतलब 90 डिग्री से आपका जो रहेगा ये, ये ऐसे आपने एक स्केल से लाइन लेनी है प्रॉपर सीधी, और angle can be drawn in an direction, तो ये पॉइंट पी, ये Q is the centre point, ये वर्टेक्स है क्यू, तो क्यू पॉइंट पे एंगल बनेगा पी क्यू आर। और ये आप मेजर कीजिएगा, ये 90 डिग्री से छोटा ही होगा, ठीक है। तो आप कितने भी डिग्री का, 90 से छोटा होना चाहिए और 0 से बड़ा होना चाहिए, तो आप 60 डिग्री का बनाओ, 70 का बनाओ, 80 डिग्री का बनाओ, और उसका नेम लिख रख दीजिए पी क्यू आर। इसको आप स्केल और प्रोटेक्टर की हेल्प से ही बनाएंगे, ठीक है। उसके बाद आपका है C part, angle M N P, straight angle. तो आप क्या करेंगे, एक स्ट्रेट लाइन ये लेंगे और यहाँ सेंटर में एक पॉइंट लेंगे और ये होगा आपका एम एन पी। ये कितने डिग्री हो गया, 180 डिग्री। स्ट्रेट एंगल कितने डिग्री का होता है, 180 डिग्री का, ठीक है। और ऑब्ट्यूस एंगल डी पार्ट, डी पार्ट है angle A B C, obtuse बनाना है, स्ट्रेट 90 डिग्री से बड़ा आ, बनेगा एंगल, तो ये एक लाइन ये और एक ये, इसके this can be drawn in this direction also, ऐसे भी बना सकते हो, कैसे भी बना सकते हो आप इसको, ठीक है। तो अब इसका हम नेम दे देंगे, ये ए बी पॉइंट सेंटर में, मतलब बी पॉइंट पे एंगल बना है ए बी सी, तो ये ऑब्ट्यूस एंगल होगा। आप इसको मेजर करेंगे प्रोटेक्टर से तो देखना ये 90 डिग्री से बड़ा होगा। आप 100 डिग्री, 120 डिग्री, 140 डिग्री, किसी भी डिग्री का एंगल 180 से छोटा होना चाहिए बस, और 90 से बड़ा होना चाहिए, तो ये ऑब्ट्यूस एंगल हो गया। और एक्स वाई जेड जैसे हमने राइट एंगल ड्रॉ किया था वैसे ही आप D E F right angle draw करेंगे। तो in this way you will complete your worksheet number 4।